हे गाइस आज का वीडियो है कुछ अलग forex card के सात फायदे। मतलब जब भी आप बाहर ट्रैवल करते हो तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में ये चीज जरूर आती होगी कि इस ट्रिप में कुछ ना कुछ पैसे बच जाए या कुछ फायदा हो जाए। तो आज हम इसी से रिलेटेड फायदों के बारे में बात करेंगे। So let's jump right into it. सबसे पहला है करेंसी रेट। forex card से जब आप करेंसी एक्सचेंज करते हो आपको मिलता है बेटर रेट, मतलब आपका पैसा यहाँ भी बचता है। नेक्स्ट है कन्वीनियंस। ये वाला card एकदम इजी है, आप मल्टीपल करेंसीज डाल के जैसे चाहे वैसे ट्रैवल कर सकते हैं, अलग अलग नोट्स लेकर घूमने की जरूरत नहीं है। फिर आता है सेफ्टी फीचर। forex card में है पिन, चिप, सब कुछ, आपका पैसा सेफ है, टेंशन फ्री ट्रैवल। अब आता है एक्सपेंस ट्रैकिंग। आपको मिलता है एक detail list of transactions, budget का कंट्रोल। दैट मीन्स आपको पता होगा कि मैंने कहाँ कहाँ खर्चे किए हैं और कितना खर्चा किया है, जिससे आप उनको कंट्रोल कर पाओगे। आने वाला है इमरजेंसी हेल्प। कहीं भी कुछ भी हो forex card वाले लोग मदद करेंगे। card खो गया हो या चोरी हुआ हो, टेंशन नहीं लेने का, बस आपको उनको कांटेक्ट करना है किसी भी तरीके से, वो आपकी हेल्प पूरी करेंगे। फिर आता है एक्सेप्टेंस। ये card ऑलमोस्ट हर जगह काम करता है, शॉपिंग हो, डाइनिंग हो, एटीएम हो, हर जगह एकदम मस्त, जहां मर्जी आप टेंशन फ्री होकर इसको यूज कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और लास्ट में है फिक्स्ड रेट्स। कुछ card में आप रेट्स को लॉक कर सकते हो जब आप लोड करते हो, ऐसे में करेंसी का टेंशन ही खत्म। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप आज का रेट चल रहा है कैनेडियन डॉलर का 61, तो आप नेक्स्ट टाइम उसको लॉक कर सकते हो कि हाँ अगर मैं आगे यूज करूंगा तो 61 पे ही यूज होगी। तो ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है इस card. अब बात करते हैं इसके कुछ नुकसान के बारे में। दोस्तों सबसे पहला नुकसान है लिमिटेड एक्सेप्टेंस का। मतलब कुछ जगहों पर forex card एक्सेप्ट नहीं होता, खासकर रिमोट एरियाज में। इसका मतलब है कि आपको हमेशा कैश के साथ तैयार रहना पड़ेगा क्योंकि आपका forex card वहां काम नहीं करेगा। दूसरा नुकसान है हिडन फीस का। कई forex कार्ड्स के अंदर छिपे हुए चार्जेस होते हैं, जैसे एटीएम विड्रॉल फीस और बैलेंस इंक्वायरी चार्जेस। अक्सर हमें इन चार्जेस का पता भी नहीं होता और हमें बाद में उनका सामना करना पड़ता है, जो काफी अनोइंग हो सकता है। तीसरा नुकसान है एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशंस का। दोस्तों करेंसी की रेट हमेशा बढ़ते रहते हैं और कभी-कभी आपका लॉस भी हो सकता है जब आप अपने forex card में करेंसी लोड या अनलोड करते हैं, इसलिए एक्सचेंज रेट्स पर हमेशा नजर रखना जरूरी है। चौथा नुकसान है रिप्लेसमेंट हैसल्स का। अगर आपका forex card चोरी हो जाता है या गुम हो जाता है तो उसके रिप्लेसमेंट लेना काफी मुश्किल हो सकता है। आपको पुलिस कंप्लेंट फाइल करनी पड़ेगी या बैंक का प्रूफ देना पड़ेगा, जो टाइम कंज्यूमिंग और स्ट्रेसफुल हो सकता है। पांचवा नुकसान है इनएक्टिविटी चार्जेस का। कुछ forex card लंबे वक्त तक यूज ना होने पर भी चार्जेस लेते हैं, जो कि आपके फंड्स को खा सकते हैं। इसलिए अगर आप अपने card को रेगुलर यूज नहीं कर रहे हैं तो इन चार्जेस पर ध्यान रखें। छठा नुकसान है लिमिटेड करेंसी ऑप्शंस का। forex card में कुछ स्पेसिफिक करेंसी ऑप्शन होते हैं जो कि आपको इनकन्वीनियंस दे सकते हैं अगर आप मल्टीपल कंट्रीज में ट्रेवल कर रहे हैं, इसलिए अपने ट्रेवल प्लान्स के अकॉर्डिंग forex card चूज करें। सातवां और आखिरी नुकसान है नॉन रिफंडेबल लोड का। एक बार जब आप पैसा अपने forex card में लोड कर देते हैं तो वो रिफंडेबल नहीं होता। इसका मतलब है कि अगर आपका ट्रिप कैंसिल हो जाता है या आपका पैसा बच जाता है तो आपका लोड किया हुआ पैसा आपको वापस नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये थे forex card के कुछ फायदे और नुकसान। अगर आप forex card का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इन पॉइंट्स को ध्यान में रखें और अपने फाइनेंशियल डिसीजन को वाइजली डिसाइड करें। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata and bye bye, take care.